Friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashishawasthi. आज मैं आपके सामने जो टॉपिक डिस्कस करना हूँ that is very important history perspective से, ये बहुत important topic that is mansabdari system. Okay, तो चलिए mansabdarisystem के बारे में समझते हैं। पहले बता दूं मैं, ये mansabdarisystem आपको याद रखना है, इसको akbar ने इंट्रोड्यूस किया था 1571 में। ओके, तो आपको रखना है 1571 एडी में इसको इंट्रोड्यूस किया था akbar ने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में ये mansabdarisystem क्या है इसको समझते हैं। ओके, सबसे पहले मैं बता दूं जो mansabdarisystem है इसमें मनसबदार हुआ करते थे और ये ऑफिसर्स हैं। आपको याद रखना मनसबदार कौन है, ये these are the officers in Mughal administration, याद रखिएगा। तो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में ये ऑफिसर्स हैं और किस मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में, that is akbar में इंट्रोड्यूस किया, akbar की टाइम की मैं बात कर रहा हूँ। बहुत सिंपल वे में मैं आपको समझाता हूँ। देखिए होता क्या था, मनसबदार का मतलब होता था एक रैंक, एक इंडिविजुअल को याद रखिएगा एक मनसब और दिया जाता था, मतलब एक रैंक दिया जाता था या तो एक पोजीशन दिया जाता था। जैसे आज की में जो हम रैंकिंग देते ना किसी को, जैसे डीजीपी हायर रैंक हो गया, ऐसे करके हम रैंक प्रोवाइड करते हैं पुलिस में फॉर एग्जांपल, ऐसे ही वहां पर क्या दिया जाता था, मनसब दिया जाता था, जिसका मतलब क्या होता था, एक इंडिविजुअल को एक रैंक या एक पोजीशन दी गई है। अब मैं समझता हूँ कैसे रैंक दी जाती थी। याद रखिएगा मनसबदारी जो मनसब दिया जाता था ये किसी को भी दिया जा सकता है, कहने मतलब चाहे वो सिविल पर्सन हो चाहे वो मिलिट्री पर्सन हो। तो याद रखिएगा मनसबदार जो हुआ करते थे they are appointed to all civil and military post. तो चाहे आप सिविल काम कर रहे हो चाहे मिलिट्री काम कर रहे हो, आपको एक याद रखिए मनसब एक रैंक दी जाएगी। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सबको मनसब मिल रही चाहे सिविल पर्सन हो चाहे मिलिट्री पर्सन हो, तो जो डिस्टिंक्शन था किसका, सिविल और मिलिट्री का, वो एक तरीके से ओवर हो गया। ठीक है, तो याद रखिएगा इस mansabdarisystem से डिस्टिंक्शन ओवर बिटवीन सिविल और मिलिट्री भी ओवर हो जाता है। अब चलिए समझते हैं ये मनसबदार, ये मनसब, ये रैंक कैसे मिलती थी। ठीक है, देखिए इसमें डुअल सिस्टम है, तो स्ट्रक्चर को समझते हैं mansabdarisystem को, बहुत सिंपल है, याद रखिएगा। इसमें दो नंबर आपको याद रखना है, इसको डुअल सिस्टम में डिवाइड करते हैं, जट और सवार। याद रखिएगा किसमें डिवाइड करें, जट और सवार। बहुत सिंपल मैं बताता हूं। जट मतलब आपको याद रखना सिपाही, याद रखिए सोल्जर, और आपको याद रखना सवार का मतलब याद रखना हॉर्समैन, ठीक है, जो घोड़े चलाते हैं हॉर्समैन। ठीक है, तो चलिए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं जट, that is सिपाही। देखिए आपको एक मनसब दिया जाएगा, मतलब एक रैंक दी जाएगी कि इंडिविजुअल को, उसके अकॉर्डिंग आपको जट that is सिपाही और सवार आपको मेंटेन करने पड़ेंगे। अब आप कहेंगे मेंटेन करेंगे सर उसका पैसा कौन देगा, वो मैं आपको सब बताता हूँ कैसे आपको पैसा मिलेगा, मनी मिलेगा, सैलरी मिलेगी। बट पहले आप ये समझिए आपको एक मनसब दी जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आपको क्या है, आपको जट और सवार मेंटेन करना पड़ेगा। अब देखिए ये जो जट हुआ करते हैं मतलब सिपाही, let us suppose मैंने आपको बोला कि यार आपको 5000 जट मेंटेन करना है और 2000 सवार मेंटेन करना है, कहने मतलब आपको 5000 सिपाही की जरूरत पड़ेगी और 2000 जो हॉर्समैन होते हैं, ऑफकोर्स हॉर्सेस और जो हॉर्समैन उनको चलाएंगे उनकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, अगर आपको वो मनसब मिली तो। अब आप समझिएगा, देखिए अब एक चीज और याद रखना आपको कि ये जो जट रहता था ये एक तरीके से रैंक इंडिकेट करता था। कहने का मतलब let us suppose अगर मैंने आपको 5000 जट दे दिया, ओके, और 2000 आपको सवार दे दिया, तो मतलब आपकी जो रैंक होगी वो इसके अकॉर्डिंग डिसाइड होती है 5000 के अकॉर्डिंग, ना कि सवार के अकॉर्डिंग। ये कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि लोग कंफ्यूज ऐसे हो जाते हैं। Let us suppose कि मैंने आपको यहां पर दे दिया एक पर्सन है जिसका 4000 जट है, ठीक है, और उसके जो सवार हैं वो मैंने दे दिया फॉर एग्जांपल 3000, ठीक है, बात को समझिएगा यहां पर। और एक दूसरा ऑप्शन दे रहा हूं, ये B option, let us suppose A option जो था उसका 5000 जट था, ठीक है, और सवार की अगर बात करें तो सवार था फॉर एग्जांपल 4000, ठीक है। तो अब देखिए अगर इन दोनों कंपेयर किया जाए तो आप देखेंगे सवार किसको ज्यादा दिया गया, पहले वाले को दिया गया है, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको, और दूसरे वाले को कम दिया गया है। तो आप कहेंगे इनमें से बड़ा कौन है, तो बड़ा हम सवार को देख के नहीं डिसाइड करेंगे, किसको देख के डिसाइड करेंगे, जट को देख के। देखिए जट यहां पर 5000 वाला जो होगा उसकी रैंकिंग बड़ी होगी, याद रखिएगा। तो रैंकिंग जट के अकॉर्डिंग डिसाइड होगी, वरना सवार के अकॉर्डिंग तो देखा जाए तो आप कह सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल यहां तो चलो ठीक है ये 2000 था फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, 5000 आपको जट रखना था, 2000 सिर्फ सवार, और यहां पे 3000 था, तो आप कहेंगे सर बी वाले की रैंक बड़ी हो गई, बट देखिए यहाँ पे जट कम है कि नहीं, तो याद रखिए जट के अकॉर्डिंग आपकी रैंकिंग डिसाइड होगी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो याद रखिए जट जो है वो एक तरीके से रैंक डिसाइड करता था, ठीक है, और जितनी आपकी रैंकिंग होगी उसी के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और जट मतलब क्या होता है, सिपाही रखना, ओके। और सवार क्या है, that is horseman, मैंने लिखा रख, लिख रखा है, that is cavalry rank, remember. इतने आपको हॉर्समैन और हॉर्सेज आपको रखने पड़ेंगे, ठीक है। और आपकी रैंकिंग हो रही है किसके अकॉर्डिंग, जट के अकॉर्डिंग सुप्रीम माना जा रहा है। अब आपको पैसे कैसे मिलेंगे, देखिए अब यहां पर मैं आपको समझाता हूं। Let us suppose देखिए यहां पे दे रखा 5000 जट एंड 2000 सवार, एक मनसबदार को बोला गया भाई 5000 जट और 2000 आपको सवार रखने हैं। आपको लोग सोच रहे होंगे सर उनका ये पैसा कौन देगा उसको, वो मेंटेन कैसे करेगा, तो इसके लिए क्या होता था, याद रखिए सैलरीज मिलती थी इन मनसबदार को। सैलरी किस चीज की, भाई आपको जो भी मनसबदार आपको डिसाइड हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी, पर जितने जट और सवार रखना है उसका भी आपको पे करना पड़ेगा, तो उसके लिए भी आपको मेंटेनेंस मिलेगा। तो ये सैलरी और मेंटेनेंस दोनों आपको दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू the rank, जिसकी रैंक ज्यादा उसको ज्यादा सैलरी मिलती थी, याद रखिए। उसके साथ साथ मेंटेनेंस भी, मतलब आप जितने भी जट और सवार रख रहे हो उसका आपको मेंटेनेंस कॉस्ट भी आपको मिलेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या कैश में मिलेगा, तो कैश में भी मिलता था, और याद रखिएगा लैंड भी मिल सकता था, मतलब कैश में जिसको पे करते थे किसी किसी को कैश मिलता था, जिनको कैश मिलता था उनको हम कहते थे नकदी, याद रखिए नगद जिसको अपन कहते हैं ना, नकदी, कैश मिल रहा है, ठीक है, ऐसे मनसबदार को। बट ऐसे मनसबदार इनको कैश नहीं मिल रहा है, उनको क्या कहते थे, यार आपको हम पैसा नहीं दे रहे हैं, हम आपको एक लैंड दे रहे हैं, ठीक है, और ये लैंड का जो रेवेन्यू राइट्स होगा वो आप लेंगे। रिमेंबर, कहने का मतलब आपको हम लैंड प्रोवाइड करें, आप बन गए हैं जागीरदार, याद रखिएगा, और आप वहां जाके रेवेन्यू राइट क्रिएट कर सकते हैं, रेवेन्यू राइट्स आप वहां के आपको मिल गए। अब ये मत सोचिएगा जिसको लैंड दे दिया गया वो लैंड उसका हो गया, ये पॉइंट याद रखना है कि लैंड नहीं दिया जा रहा है आपको, याद रखिएगा वहां के जो रेवेन्यू राइट्स हैं, जो राइट टू कलेक्ट रेवेन्यू, वो आपको दिया जाए। तो आप यहां से रेवेन्यू कलेक्ट करिए, ठीक है, उसके हिसाब से आप अपना, आपकी वो सैलरी और मेंटेनेंस हो जाएगा। तो दो तरीके होते थे, कैश भी दिया जाता था, कभी-कभी आपको लैंड भी दिया जाता था, इसको आप जागीरदारी भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा, क्या ये mansabdarisystem जो था, क्या ये हेरिडिटरी था? नहीं, हेरिडिटरी नहीं। कहने का मतलब अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आपके बेटे को वो मनसब नहीं मिलेगा, ठीक है, उसको भी स्टार्टिंग से मेहनत करनी पड़ेगी तब उसको हायर मनसब मिलेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, ये जो मनसब पोस्ट है या ऑनर है, ठीक है, ये हेरिडिटरी नहीं था, याद रखना है। आपके डेथ के बाद ये लैप्स हो जाएगा, आपकी जितनी भी प्रॉपर्टी वगैरह जो भी आपके जट सवार होंगे वो सारी कुछ किसको मिल जाएगा, किंग के पास पहुंच जाएगा। आफ्टर your demise ये state के पास वापस पहुंच जाएगा। तो याद रखिएगा, तो हेरिडिटरी नहीं है, ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर देखा है तो सिस्टम बड़ा हाईली सेंट्रलाइज था। सेंट्रलाइज कहने का मतलब मैं आपको बता देता हूं, देखिए आपके अगर अच्छे रिलेशन है किससे, किंग के साथ, तो आपको मनसबदारी अच्छी मिल जाएगी, मतलब रैंक अच्छी दे देगा किंग आपको, तो मनसब आपको हाई मिल जाएगा। तो इसलिए सेंट्रलाइज सिस्टम है, किंग चाहे तो रैंक बढ़ा देगा, चाहे तो रैंक घटा देगा आपकी, तो मतलब गुड कनेक्शन विद किंग, तो आपको गुड मनसब मिलना है, ठीक है। जैसे akbar ने राजपूत को हायर मनसबदार बनाया था, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूं। अब ये याद रखिएगा, नो मनसबदार, याद रखिएगा कि वो जो जागीर मिली थी, लेट सपोज आपको कैश नहीं, आपको लैंड दिया जा रहा है, तो लैंड ऐसा नहीं आपका हमेशा वही लैंड रहेगा, उसी से रेवेन्यू क्रिएट करना है आपको। कभी-कभी ट्रांसफर भी होता रहता है, रोटेशन, आज आपको ये मिला हुआ है कुछ सालों के लिए, फिर आपको चेंज कर दिया गया। मतलब no mansabdar could hold the jagir for a long time, वो जनरली वो ट्रांसफर कर देते थे, रोटेशन बेसिस में रखते थे, ये आपको याद रखना है। एक ही, ऐसा नहीं कि एक ही जागीरदार या एक ही लैंड आप बहुत टाइम तक लिए रखेंगे, रोटेट होता रहता था, ठीक है। और याद रखिएगा जब उनको पता है कि उनकी डेथ के बाद, ठीक है, हेरिडिटरी है नहीं, उनके बेटे को या किसी और को मिलना नहीं है, तो क्या करते हैं, उनको पता है उनकी डेथ का पूरा सामान किसके पास चला जाएगा, वापस किंग के पास चला जाएगा। तो वो क्या करते थे, वो इसीलिए इस वेल्थ को जो उनको मिलता था वो उसको खर्च करते थे, क्योंकि वो आ, उनकी डेथ का तो खत्म ही हो जाएगा। तो इसलिए मनसबदार जो होते थे जनरली आप देखेंगे लेविश लाइफ जो है वो जिया करते थे, कि उनको पता है कि उनका वेल्थ और सैलरी जो है आफ्टर उनकी डेथ वो वापस किंग के पास पहुंच जाएगा, ठीक है। इससे रिजल्ट क्या हुआ, akbar को फायदा क्या होता, फायदा बहुत अच्छा होता था। देखिए आपको मनसबदार दिया जा रहा था, पैसा दिया जा रहा था, साथ में आप जट और सवार डेवलप कर रहे हैं, मतलब एक तरीके से आर्मी डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे रिजल्ट क्या हुआ कि akbar की एक आर्मी क्रिएट हो गई। तो बड़ा अच्छा सिस्टम है mansabdarisystem. I hope आपको समझ में आया होगा। बहुत सिंपल वर्ड्स मैंने बताया, बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं इस mansabdarisystem को, हमने बहुत जल्दी बता दिया, ओके। अब आपको अगर पूरी akbar की पॉलिसी अगर आपको डिटेल में हमारे कॉन्सेप्ट को समझना है, मैंने एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताया, तो आप हमारे कंप्लीट कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। याद रखिएगा इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स भी आप परचेज कर सकते हैं, प्लस आप हमारे नोट्स को भी ऑर्डर कर सकते हैं। Handwritten Notes हैं, उसका सैंपल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप एक बार नोट्स को चेक कर लें। वीडियो पसंद आया होगा तो आप, मैंने क्योंकि नोट्स का वीडियो बना दिया तो आपको ये Handwritten Notes जो है वो आपके घर तक पहुंच जाएंगे। याद रखिएगा कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं, इसमें आपको पर्सनल गाइडेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा। इवन इंडिविजुअल कोर्सेज हैं, state सर्विसेज के कोर्सेज हैं, एग्जाम पर्सपेक्टिव से सारी चीज़ें आपको यहाँ पे अवेलेबल होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई डाउट क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। नेक्स्ट टॉपिक अगर आप कोई और भी टॉपिक चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर सकते हैं। Thank you.